चारों तरफ से घिरा इजराइल, हिजबुल्लाह ने किया इजराइल पर हमला, दागे 35 रॉकेट, आर्मी हेडक्वार्टर था निशाना। इजराइल ने भी लेबनान पर किए जवाबी हमले। हमास के खिलाफ जंग के बीच ईरान समर्थित हिजबुल्लाह ने 22 अप्रैल की रात को इजराइल पर 35 रॉकेट दागते हुए हमला कर दिया। हिजबुल्लाह ने दावा किया कि इस दौरान उन्होंने इजराइल के आर्मी हेडक्वार्टर को निशाना बनाया। इजराइल ने भी इन हमलों की पुष्टि की है। इजरायली डिफेंस फोर्स आईडीएफ ने बताया, लेबनान के दागे गए कत्यूषा रॉकेट इजराइल के साफेद शहर में गिरे। हालांकि इस दौरान किसी नुकसान की खबर नहीं है। इसके बाद इजराइल ने लेबनान में जवाबी हमले किए। लेबनान की स्टेट न्यूज एजेंसी एनएनए की रिपोर्ट के मुताबिक ये हमला लेबनान के गांव पर इजरायली हमलों के जवाब में था। दरअसल इजराइल ने हाल ही में लेबनान के श्रीफा, ओडासेह और रबलातिन गांव में हिजबुल्लाह के ठिकानों को निशाना बनाया था। छह महीने में हिजबुल्लाह के 376 लड़ाकों की मौत। टाइम्स ऑफ इजराइल के मुताबिक हमास के खिलाफ जंग शुरू होने के बाद हिजबुल्लाह लगातार इजराइल पर हमले करता रहा है। इस दौरान इजराइल की जवाबी कार्रवाई में अब तक हिजबुल्लाह के करीब 376 लड़ाकों की मौत हुई है। इस दौरान इजराइल के भी 10 सैनिकों और 8 आम नागरिकों ने जान गंवाई है। ईरान और इजराइल में टकराव के बाद से ईरान समर्थित संगठनों ने इजराइल पर हमले तेज कर दिए हैं। रविवार को एक और संगठन कातिब हिजबुल्लाह ने सीरिया में अमेरिकी फौज के ठिकानों पर हमला किया था। क्या है हिजबुल्लाह संगठन? हिजबुल्लाह शब्द का अर्थ पार्टी ऑफ गॉड है। ये संगठन खुद को शिया इस्लामिक पॉलिटिकल, मिलिट्री और सोशल ऑर्गेनाइजेशन बताता है। हिजबुल्लाह लेबनान का ताकतवर ग्रुप है। अमेरिका और कई देशों ने इसे आतंकी संगठन घोषित किया हुआ है। 1980 की शुरुआत में लेबनान पर इजराइल के कब्जे के दौरान इसे ईरान की मदद से बनाया गया था। 1960 से 70 के दशक में लेबनान में इस्लाम की वापसी के दौरान इसने धीमे धीमे जड़ें जमाना शुरू कर दिया था। ऐसे तो हमास सुन्नी फिलिस्तीनी संगठन है, जबकि ईरान के सपोर्ट वाला हिजबुल्लाह शिया लेबनानी पार्टी है। लेकिन इजराइल के मुद्दे पर दोनों संगठन एकजुट रहते हैं। 2020 और 2023 के बीच दोनों गुटों ने इजराइल के साथ यूएई और बहरीन के बीच समझौते का विरोध किया था। 2006 में इजराइल के हिजबुल्लाह को मिटाने के लिए चलाया था ऑपरेशन। 2006 में ईरान समर्थित हिजबुल्लाह संगठन ने इजराइल पर हमला कर दिया था। इसके जवाब में इजरायली सेना ने एक ऑपरेशन चलाया था।
इजराइल ने लेबनान पर ताबड़तोड़ हवाई हमले किए थे। जमीन से हमले के लिए इजरायली सेना लेबनान में घुस गई थी। चौंतीस दिनों तक चले इस ऑपरेशन में इजरायली सेना ने हिजबुल्लाह के कैंप पर कम दूरी की मिसाइलों और तोपों से गोले बरसाए थे। इस ऑपरेशन के खत्म होने के बाद इजराइल ने दावा किया था कि उसने हिजबुल्लाह के नेटवर्क को पूरी तरह से तबाह कर दिया है, लेकिन एक बार फिर से इजराइल के खिलाफ कई संगठन इकट्ठा हो गए हैं, जिससे इजराइल चारों तरफ से घिर गया है। Bureau report, APN.